यह मुझे शुरुआत में नमस्ते कहा नमस्ते नमस्ते के क्या मानिये भैसाब आप बोल सकते हैं नहीं पता क्या मानिये माइक्रफ़न अन कीजिए जरा भैसाब कर नमस्ते मतलब मैं सर जुका के मैं आपको नमन करता हूँ सर जुका के आप मुझे नमन करता हूँ सर जुका क सर जुका के मुझे नमन करना शिर्क है हराम है, prohibited है आप मेरे सामने भी सर नहीं जुका सकते चाहे आप मुझे मुझे मुपत करते है चाहे आप मेरी इज़त करते है फिर भी आप मेरे सामने सर नहीं जुका सकते सर जुकाना चाहिए तो सिर्फ खुदा के सामने अल्ला के सामने और मैं खुदा नहीं हूँ आप जानते हैं आप मेरी इज़त कर सकते हैं मेरी बात जो मैं कहता हूँ उसके उपर अमल कर सकते हैं लेकिन आप मेरे सामने सर नहीं जुका सकते इसलिए मैं जवाब में आपको कहूंगा Assalamualaikum आप पे सलामत ही हो आप पे सलामत ही हो आप समझें ना मैं आपके सामने जुक नहीं सकता हूं ये सिर जुकेंगा तो सिर्फ Allah के सामने सिर्फ फुदा के सामने तो आपने मैं बड़पन में मुझे कहा लिकिन अगर गलत चीज कहा तो मैं वापस से जवाब नहीं दे सकता हूँ क्यूंकि मैं जानता हूँ जो लोग नहीं जानते वो ऐसे हरकत कर सकते हैं कर दो अगर पर एक मैना पहले मैं जए बंबे अपोर्ट पर था तो एक और अगरत हिंदु खातूल मुझे पुछी के आप डॉक्टर जाकिनाएक है आई यू दोक्टर जाकिनाएक यू ने कहां जी है ओ मैं आपका रोज प्रोग्राम देखती हूँ मैं दुबए पचीज सा दोक्तर जागी सारी तारीफ है अल्ला की है मैं कुछ भी नहीं और फिर कहने लगी कि मैं तुमारे पैर जुना चाती हूँ मैंने कहा कर यह गलत है शिर्क है तो वह जवाब मेंने दिया आप जो भी कहो मैं आपकी बात मानुगी तो मैंने कहा आप कुरान मजिद पढ़िये कुरान मुजित पढ़िए और इसके अपर अमल कीजिए और मैंने तक्रीफ दिये सिमिलाइटी बिट्वीन इसलाम और हिंदूइजम इसलाम और हिंदूइजम में यकसानियत और साबित किया है कि हिंदूइजम में भी लिखा है कि आप सिर्फ एक इशुर की अबादत करना चाहिए जितने रिशिय आने वाले उन में मानना चाहिए और मुझमस सल्लाव सल्लम में भी तो आपको अगर पुरान और वेदा पर अमल करना चाहिए जो लिकसा है आपको इखुदा में मानना पढ़ेंगा और आखरी पैगर मुझमस सल्लम भी